नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabar Box. क्यों चुनाव परिणाम से पहले आया सर्वे के आंकड़ों से PM MODI गुस्से से लाल हो गए? क्यों प्रधानमंत्री जी मंच पर ही अपना आपा खो रहे हैं? क्या सच में बीजेपी को छूटता दिख रहा है सत्ता का साथ? क्या सच में बीजेपी कैंप में संकट का अलार्म बज चुका है? आखिर छोटे चरण के मतदान में ऐसा क्या हो गया कि विपक्ष ने सरकार गठबंधन को लेकर तैयारियां शुरू कर दी? अब आप भी हमारा एपिसोड दिन भर की आवाज रोजाना देख सकते हैं Khabar Box के यूट्यूब और फेसबुक चैनल पर, जिसमें आपको मिलेगा सरकार की पोल पट्टी खोल देने वाली खबरों का विश्लेषण और बीजेपी कैंप में बजे संकट के अलार्म से तो हम आपको रूबरू करवा ही देंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, लोकसभा चुनाव में छह चरण की वोटिंग हो चुकी है और जो रुझान सामने आ रहे हैं उसने बीजेपी कैंप में संकट का अलार्म बजा दिया है। जी हां दोस्तों, 25 मई को जैसे ही छठे चरण का मतदान खत्म हुआ वैसे ही देश में चुनावी परिस्थितियां लगभग साफ हो गई, लेकिन बचा हुआ समय और बाकी एक चरण का चुनाव बीजेपी के लिए बहुत मुश्किल से निकलने वाला है। छठे चरण के मतदान के बाद बीजेपी का फूल पूरी तरह से मुरझा गया है। अब तो बस बिखरने की ही देर है और ये बात बीजेपी के नेता भी पूरी तरह से जान गए हैं। मोदी शाह के चेहरे पर तो सत्ता को खोने का डर साफ दिखाई दे रहा है। दोस्तों, अब तो दावा यहां तक किया जा रहा है कि बीजेपी के कई नेता विदेश भागने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें india गठबंधन की सरकार बनने पर अपनी गिरफ्तारी का डर दिखाई दे रहा है। दावा तो ये भी हो रहा है कि जिस तरह से जेडी सांसद गिरफ्तारी से बचने के लिए विदेश भागे हैं, उसी तरह से घोटालों में फंसे बीजेपी के नेता भी विदेश भाग सकते हैं। इस बीच बीजेपी की तरफ से विपक्ष पर दबाव बनाने का खेल भी हो रहा है। PM MODI मंच से ही धमकी दे रहे हैं।
जिसने चोरी की है, जिसने गरीब को लूटा है, और कितना ही बड़ा शहंशाह क्यों ना हो, कितना ही बड़ा शहजादा क्यों ना हो, उसको जेल जाना पड़ेगा, जेल में जीना पड़ेगा। और मैं आज बिहार के लोगों को एक और गारंटी दे रहा हूं, जिन्होंने बिहार के गरीबों को लूटकर नौकरी के बदले जमीन लिखवाई है, कान खोल के सुन लो, उनका भी जेल जाने का काउंटडाउन शुरू हो चुका है। ये जैसे ही ये हेलीकॉप्टर में चक्कर मारने का समय उनका पूरा होगा, जेल का रास्ता तय हो जाएगा।
वैसे विपक्ष के नेताओं के खिलाफ उनकी जुबान इस बार कुछ ज्यादा ही तीखी हो चुकी है, लेकिन अब इसमें धमकी वाला अंदाज भी आ गया है। चेहरे पर गुस्सा साफ-साफ दिखाई दे रहा है। आमतौर पर किसी भी नेता को गुस्सा तब आता है जब स्थितियां उनके हाथ से निकल चुकी होती हैं या निकलने वाली होती हैं। इस समय बीजेपी के हाथ से चुनाव निकलता हुआ ही दिखाई दे रहा है, तो मोदी जी को गुस्सा आ रहा है और इस गुस्से में उनकी भाषा का स्तर भी गिरता जा रहा है।
प्रधानमंत्री क्या कर रहे हैं? आपने सुना होगा, मैं आ रही थी यहां, मैं उनका बिहार का भाषण देख रही थी और ऐसे ऐसे शब्द उन्होंने इस्तेमाल किए विपक्ष के नेताओं के लिए जो इस देश के इतिहास में किसी प्रधानमंत्री ने नहीं इस्तेमाल किए होंगे। देखिए, प्रधानमंत्री पद का पूरा देश आदर करता है, हम भी आदर करते हैं। आपकी आस्था, आपकी आशाएं मोदी जी से एक समय में जुड़ी हुई थी। क्या मोदी जी की जिम्मेदारी नहीं बनती कि वो पद की गरिमा रखे, पद की मर्यादा रखे? आज जिस जिस तरह से वो बोल रहे हैं, अफसोस की बात यह है बहनों और भाइयों कि इनकी असलियत दिखाई देने लगी है।
CONGRESS महासचिव प्रियंका गांधी ने तो पीएम की भाषा को लेकर यहां तक कह दिया कि वो भारत के पीएम हैं, इसलिए उन्हें अपनी भाषा की मर्यादा को समझना चाहिए। तो वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री जी पर विपक्षी दल के नेताओं के बयानों का कोई असर नहीं पड़ रहा है, बल्कि अब तो वो विपक्षी नेताओं को सीधे-सीधे धमकी तक देने लगे हैं। बिहार में तो मोदी जी ने यहां तक दावा कर दिया कि लोकसभा चुनाव के बाद विपक्षी दलों के कई नेता जेल में होंगे। तेजस्वी यादव, अरविंद केजरीवाल और गांधी परिवार पर तो PM MODI खासे हमलावर दिखाई दे रहे हैं और ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन इस बार मोदी जी के चेहरे के हाव भाव जरूर बिगड़ रहे हैं। उनके माथे पर एक डर है। दरअसल छठे चरण की वोटिंग के बाद से ही जो फीडबैक मिल रहा है, राजनीतिक दल जो सर्वे करा रहे हैं और निजी एजेंसियां जिनकी सेवाएं पार्टियों ने ले रखी हैं, उनकी जो रिपोर्ट सामने आ रही है उसने बीजेपी और मोदी जी की चिंता को बढ़ा दिया है। चुनाव के ऐलान के समय जहां बीजेपी के पक्ष में दावे किए जा रहे थे, वहीं पहले दौर की वोटिंग के साथ ही पूरा खेल पलट गया है। बीजेपी हर फेज की वोटिंग के बाद सत्ता की दौड़ से पिछड़ती चली गई और अब जो रुझान आ रहे हैं उसमें साफ हो रहा है कि बीजेपी इस बार इंडिया गठबंधन के हाथों बुरी तरह से हार रही है और इसका असर अब इंडिया गठबंधन के नेताओं पर भी दिखाई देने लगा है। इंडिया के नेता जहां बेहद आक्रामक दिखाई दे रहे हैं, वहीं बीजेपी और nda के नेता दबाव में दिखाई दे रहे हैं। शुरुआत में 400 सीटों का दावा करने वाले बीजेपी नेता अब दो सौ बहत्तर सीटों को लेकर भी दावेदारी करने से बच रहे हैं। तो दूसरी तरफ CONGRESS अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने दावा कर दिया कि अकेले CONGRESS ही दो सीटों के पार जा रही है। पहले तो CONGRESS के नेताओं को भी उम्मीद नहीं थी कि चुनाव में जनता की नाराजगी इस तरह से सामने आएगी कि बीजेपी के लिए डेढ़ सौ सीट जीतना भी मुश्किल हो जाएगा। लेकिन पहले दौर की वोटिंग के बाद से ही पूरा चुनाव पलट चुका है। अब एक तरफ बीजेपी के लिए अब चुनाव के बाद विपक्ष के नेता की कुर्सी को लेकर संघर्ष हो सकता है, तो वहीं दूसरी तरफ india गठबंधन में नए पीएम को लेकर सुखबुगाहट भी शुरू हो गई है। CONGRESS सांसद शशि थरूर ने दावा किया है कि 4 जून को चुनाव परिणाम सामने आएंगे और ये तय है कि india गठबंधन को बहुमत मिलेगा। चुनाव परिणाम सामने आने के दो दिन के अंदर india गठबंधन पीएम का नाम घोषित कर देगा। वैसे पीएम के चेहरे पर तो लगभग सहमति बन गई है, लेकिन CONGRESS अभी भी वक्त का इंतजार कर रही है। दरअसल वोटिंग के बाद जो रुझान टीवी चैनलों की भाषा में जिसे एग्जिट पोल कहा जाता है, उसने CONGRESS को उत्साह से भर दिया है। india गठबंधन के नेताओं को भी साफ दिख रहा है कि देश की जनता मोदी सरकार से नाराज है और वो मोदी सरकार को हटाने का मन बना। दोस्तों, बुरी तरह से हारने वाले मोदी जी और बीजेपी पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और आज की सबसे बड़ी खबर देखने के लिए इस वीडियो पर क्लिक करें और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा।